शहर में बनने जा रहे अजनी इंटर मॉडल स्टेशन बीते कई दिनों से सुर्खियों में है। एक और जहां ये प्रोजेक्ट विकास की सौगात लेकर आता है, वहीं पर्यावरण को हानि पहुंचाने का बिंदु भी बन रहा है, जिसके चलते जल्द से जल्द इस मामले में निर्णय लिया जाएगा। साथ ही पर्यावरण को नुकसान पहुंचाए बिना कोई निष्कर्ष निकाला जाएगा, ऐसा आश्वासन पर्यावरण मंत्री आदित्य ठाकरे ने दिया। बता दें कि उन्होंने सोमवार को खुद अजनी वन पहुंचकर वहां का निरीक्षण किया और पर्यावरण प्रेमियों से बात की।
केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी द्वारा प्रस्तावित अजनी इंटर मॉडल स्टेशन का काम शुरू होने से पहले ही सुर्खियां बटोर रहा है। हालांकि ये मामला कुछ और है, जहां एक और ये इंटर मॉडल स्टेशन विकास की बहुत सारी सौगात लेकर आता है, वहीं बताया जा रहा है कि इंटर मॉडल स्टेशन की वजह कई पेड़ों की कटाई होना भी प्रस्तावित है, जिसके चलते शहर भर के पर्यावरण प्रेमी इस प्रोजेक्ट के खिलाफ है। हालांकि उनका कहना है कि हमें इस प्रोजेक्ट से कोई दिक्कत नहीं है, वो विकास चाहते हैं लेकिन पर्यावरण को नुकसान पहुंचाए बिना। इसी के तहत शहर भर के पर्यावरण प्रेमियों की ओर से लगातार पिटीशन दायर किए जा रहे हैं। उनके इस विरोध का ही नतीजा है कि खुद राज्य के पर्यावरण मंत्री आदित्य ठाकरे सोमवार को अजनी वन पहुंचे, जिस दौरान पर्यावरण प्रेमियों से बात कर उन्होंने संपूर्ण स्थिति को जाना, साथ ही पर्यावरण प्रेमियों के सुझाव पर भी गौर किया। पर्यावरण प्रेमियों ने इस वक्त बताया कि इस प्रोजेक्ट को अजनी की जगह खापरी में भी बनाया जा सकता है। साथ ही कहा कि अगर अन्य देशों में इस प्रोजेक्ट को कम जगह में बनाया जा सकता है तो हमारे यहाँ क्यों नहीं, जिस पर मंत्री आदित्य ठाकरे ने जल्द से जल्द निष्कर्ष निकालने का आश्वासन दिया। बता दें कि एक लंबे अरसे से पर्यावरण प्रेमियों की ओर से अजनी वन के संरक्षण में प्रयास किए जा रहे हैं, जिसमें उन्हें शिवसेना प्रवक्ता और पूर्व विदर्भ महिला संपर्क प्रमुख शिल्पा बोड़खे ने एक अहम सहयोग दिया, ऐसा पर्यावरण प्रेमियों का कहना है। हालांकि जिस तरह सोमवार को पर्यावरण मंत्री ठाकरे nagpur आए, उससे निश्चित ही पर्यावरण प्रेमियों में उम्मीद की एक लहर दौड़ पड़ी है। INBCN NEWS के लिए दिशा अटवार की रिपोर्ट।